दोस्तों बहुत से कंप्यूटर यूज़र और laptop यूज़र नए होते हैं जो अभी अभी COMPUTER LAPTOP सीख रहे होते हैं। तो आज हम उनके लिए लेकर आए हैं कैसे वो लोग COMPUTER LAPTOP की डेस्कटॉप स्क्रीन का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। तो आज हम सीखेंगे COMPUTER LAPTOP के बैकग्राउंड को, स्क्रीन के बैकग्राउंड को कैसे चेंज करते हैं। उसके लिए आप अपने माउस का राइट बटन क्लिक करें और पर्सनलाइजेशन पे जाएं। पर्सनलाइजेशन पे जाने के बाद आप पहले ही आपको बैकग्राउंड कलर सिलेक्ट मिलेगा, ठीक है। यदि ये अगर और किसी पे हो तो आप बैकग्राउंड कलर पे, सॉरी बैकग्राउंड वाले फंक्शन पे चले जाएं। तीन ऑप्शन दिए गए हैं आपके, पिक्चर, सॉलिड कलर और स्लाइड शो। आप इसको एक्टिवेट करते हैं तो दोस्तों यहाँ पिक्चर्स है, अभी डिफॉल्टेड ये सेट है। अगर मुझे ये पिक्चर्स चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करूंगा ऑलरेडी, तो ये पिक्चर्स आ जाएगी। चलिए देखते हैं, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर पिक्चर्स आ गई। अब आपको और पिक्चर्स आपको सेटिंग और पिक्चर्स आपको ऐड करनी है तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये पिक्चर्स इस तरह का आ जाएगी। और यहाँ पर अब जाते हैं अपन, यहाँ पर आप कोई पिक्चर सिलेक्ट कर सकते हैं और आपको ब्राउज़र की डालनी है, अपने COMPUTER में से कोई इमेजेस डालनी है तो आप ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कोई भी पिक्चर्स डाल देंगे, ठीक है दोस्तों। यहाँ से आप कोई पिक्चर्स डाल देंगे ब्राउज़र से। अब यहाँ पर है सॉलिड कलर, कलर भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको पिक्चर पसंद नहीं तो आप कलर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर चेक कर सकते हैं, आपके पास डेस्कटॉप स्क्रीन पे कलर आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब बात आती है यहाँ पर सॉलिड कलर में एक चीज़ और है, कस्टम कलर। आप कोई कलर बनाना चाहते हैं तो वो भी आप कलर बना सकते हो, ठीक है। अब है यहाँ पर स्लाइड शो, इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पर इमेजेस कुछ समय बाद चेंज होती रहेंगी। तो इस तरह से आप अपने डेस्कटॉप स्क्रीन के अपने बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं विंडो 10 में। ओके दोस्तों, तो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा और आपने डेस्कटॉप की स्क्रीन को चेंज करना सीख लिया होगा। तो आप इस तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks.